नमस्कार आप देख रहे हैं YAS News मुरादाबाद से इस वक्त की बड़ी खबर सपा ने मुरादाबाद लोकसभा से आजम खान की करीबी रही रुची वीरा को दिया टिकेट डॉक्टर स्टी हसन को टिकेट देने के बाद काटा अंदरूनी कला आई सामने तो मुरादाबाद में अभी अभी रुची वीरा का पुतला फूंका मुरादाबाद युवाओं ने सपा की बहरी प्रत्याशी रुची वीरा का पुतला फूंका जम कर हो रहा विरोध रुची वीरा वापस जाओ के लगाए नारे सपा ने मुरादाबाद लोकसभा से रुची वीरा को दिया टिकेट, डॉक्टर स्टी हसन को टिकेट देने के बाद काटा, अंधरूनी कला आई सामने अब डॉक्टर स्टी हसन किसी और पार्टी से प्रत्याशी के रूप में कर सकते हैं नामानकन सूत्रों की माने तो रामपूर से सपा के टिकेट पर भी लड़ सकते हैं चुनाव लोकसभा 6 मुरादाबाद से श्रीमती रुची वीरा को समाजवादी पार्टी सांसद प्रत्याशी घूशित कर दिया जबकि आज समाजवादी पार्टी से डॉक्टर स्टी हसन ने नामानकन किया है लेकिन सुबह से ही सूत्रों के अनुसार पता चल रहा था कि डॉक्टर स्टी हसन का टिकेट कैंसिल हो गया है बावजूद इसके स्टी हसन ने नामानकन किया है सूत्रों की माने तो सपा में भी अंद्रूनी कला सामने देखने को मिल रही है तथा सब कुछ ठीक ठाक नहीं चल रहा है सपा ने मुरादाबाद लोकसभा से रुची वीरा को दिया टिकेट डॉक्टर स्टी हसन को टिकेट देने के बाद काटा अंद्रूनी कला है सामने तो रुची वीरा का पुतला फूंका मुरादाबाद युवाओं ने सपा की बहरी प्रत्याशी रुची वीरा का पुतला फूंका जमकर हो रहा विरोध रुची वीरा वापस जाओ के लगाये नारे तो रुची वीरा वापस जाओ रुची वीरा वापस जाओ रुची वीरा वापस जाओ उंक तरेशियोसन जिनाब आजबए पाधी बाट्टी जिनाब आजमगा जिनाब मार लासमार, हाड़ा हुआ थ고ंग